हर घर में जहर मुक्त सब्जी का उत्पादन संभव है और ऐसा ही एक कारनामा भिवानी के उमेद सिंह ने कर दिखाया है। उन्होंने अपनी छत पर गमलों, ड्रम व ग्रो बैग में विभिन्न प्रकार की सब्जियां उगाकर अपने घर की जरूरत 75% सब्जियों की मांग को घर में ही पूरा कर लिया है। भिवानी के विकास नागर निवासी उमेद सिंह ऐसे लोगों के लिए प्रेरणा स्रोत है जो बगैर पेस्टिसाइड व हानिकारक खाद के ऑर्गेनिक तरीके से घरों में ही सब्जियां उगाकर अपने घर की जरूरत की सब्जियों की मांग को पूरा करने चाहते हैं। बता दें कि वे अब तक अपने घर के छत पर ऑर्गेनिक तरीके से 7 किलो की पत्ता गोभी, 15 इंच लंबा खीरा, 720 ग्राम का टमाटर उगा चुके हैं। मूल रूप से बिजनेस करने वाले उमेद सिंह अपने दैनिक कार्य से एक घंटा निकालकर ऑर्गेनिक सब्जी उत्पादन की मिसाल बन गए हैं। वे ऑनलाइन तरीके से विभिन्न सोशल साइट्स के माध्यम से अपने प्रशंसकों व सब्जी उगाने के इच्छुक लोगों को घर की छत पर सब्जी उगाने के टिप्स भी देते हैं। बता दें कि वर्ष 2008 से उमेद सिंह अपने घर की छत पर पुराने ड्रमों के खोल, गमलों व ग्रो बैग में हर सीजन की सब्जियां खुद उगाकर न केवल घर की सब्जी की जरूरत को पूरा करते हैं, बल्कि पड़ोसी व रिश्तेदारों तक भी सब्जियां पहुंचाते हैं। वे अपने घर की छत पर गाजर, धनिया, शिमला मिर्च, टमाटर, बैंगन, भिंडी, शलगम, खीरा, बेल वाली सब्जियां, करेला, ककड़ी, तरबूज, खरबूजा, पेठा यह सभी उत्पादन करते हैं। उमेद सिंह ने बताया कि जब उन्होंने छत पर सब्जियां उगानी शुरू की तो बहुत से लोगों ने इसे असंभव कार्य माना, परंतु उन्होंने कम पानी का प्रयोग किए बिना हानिकारक खाद व पेस्टिसाइड से बचते हुए ऑर्गेनिक तरीके से सब्जियों को उगाया तो उनका स्वाद व पोषण सामान्य सब्जियों से कहीं अधिक था। इसके बाद घर परिवार के सदस्य भी उसे सब्जियां उगाने में सहयोग करने लगे। जानकारी देते हुए उमेद सिंह ने बताया कि सब्जियों के उत्पादन के अलावा वे विभिन्न प्रकार के साग व हर्बल अश्वगंधा, लिखी ब्रेजेल, ओरोना, स्ट्रॉबेरी आदि भी अपनी छत पर ही उगाते हैं। वे खाद के रूप में नारियल के भूसे का अधिक प्रयोग करते हैं। इसके अलावा घर के कूड़े से डीकम्पोज हुए खाद व पशु गोबर की खाद का प्रयोग करते हैं। घर की सब्जियां व ये रिपीट कर रही हूँ।
इसके अलावा घर के कूड़े से डीकंपोज हुए खाद व पशु गोबर की खाद का प्रयोग करते हैं। घर की सब्जियों व अन्य खाद वेस्ट को डीकंपोज करके वो घर में ही ऑर्गेनिक खाद सब्जी उगाने के लिए तैयार करते हैं। उन्होंने बताया कि नारियल के भूसे का प्रयोग करने से उनके गमलों, ग्रो बैग व ड्रम में अधिक बोझ नहीं बनता तथा छत को भी किसी प्रकार का नुकसान होने की संभावना नहीं होती। उमेद सिंह का कहना है कि अलग अलग मौसम में रस चूसने वाले कीट सब्जियां पर भी आ जाते हैं। इसके लिए वे 10 प्रणी अर्क का प्रयोग करते हैं, जो 10 प्रकार के कड़वे पत्तों को कट कर उनके गाढ़े से तैयार किया जाता है, जिसका छिड़काव सब्जियों के पत्तों पर करके उन्हें कीटों से बचाया जा सकता है।
ज़रूरी है कि जहर मुक्त सब्जियाँ खाई जाएँ और जो आपको खाने में शरीर को नुकसान ना करने के कुछ फ़ायदे दें उस चीज़ के लिए। तो उसका सबसे बढ़िया तरीका तो ये है कि आप अपने घर पे उगाना शुरू करें या आप अपनी छत पे उगाएँ, लॉन में उगाएँ या टेरेस गार्डन पे उगाएँ या किचन गार्डन, जो भी स्पेस आपके पास अवेलेबल हो। आजकल मेट्रो सिटीज़ में सबसे बड़ी समस्या स्पेस की रहती है। जहाँ भी आपको मिले, गमलों में उगाएँ, ग्रो बैग में उगाएँ, ड्रम में उगाएँ, लेकिन जितना भी हो संभव हो उसके कोशिश करिए। मैं मेरे घर की लगभग सत्तर से पचहत्तर परसेंट सब्जियाँ घर की अपनी छत पे उगा लेता हूँ और सीज़न की सारी सब्जियाँ मैं उगाता हूँ। शिमला मिर्च, टमाटर, बैंगन, भिंडी, गाजर, मूली, पालक, धनिया, मेथी, शलगम, खीरा, गर्मी वाली जो सब्जियाँ आती है उसके अंदर सारी बेल वाली सब्जियाँ, करेला है, ककड़ी है, तरबूज, खरबूजा, पेठा, ये सब चीज़ें मैं उगाता हूँ। उसके साथ साथ मैं थोड़ा सा हर्ब्स पे भी ट्राई करता रहता हूँ, जैसे चार पांच तरह के बेजिल मेरे पास है। और उसके बाद में आपके जितने भी मतलब जो अपने यहाँ मौसम साथ देता है वो सारे हर्ब्स मैं उगाने की कोशिश करता हूँ। सागे है और अश्वगंधा है, एक आपका ओरिगेनो है, सलाद वगैरह जो है, लीफी वेजीज है, वो भी मैं उगाता हूँ। सेलरी, लेटूस, केल, ये सब भी मैं सीज़न के हिसाब से सारी चीज़ें उगाता रहता हूँ।
तो सर कितने टाइम से आप ये उगा रहे हैं और इसका क्या प्रभाव आपकी हेल्थ पे, परिवार की हेल्थ पे और लोगों को किस प्रकार से इसे प्रेरणा लेनी चाहिए?
मैं 2008 से कंटिन्यू इसको कर रहा हूँ धीरे धीरे। पहले मेरे को ये शौक़ तो बचपन से ही है, क्योंकि मैं किसान परिवार से बिलोंग करता हूँ और पढ़ाई के साथ साथ थोड़ा थोड़ा इन चीज़ों पे मैं हाथ आजमाता रहता था। धीरे धीरे कॉलेज में चले गए, उसके बाद बिजनेस में आ गए, तो थोड़ा सा बीच में छूट गया था। लेकिन उसके बाद जब कभी गांव में जाना होता था तो वो गांव की सब्जियां खा के और शहर की सब्जियों का जो अंतर नज़र आता था तो मेरे से रुका नहीं गया। फिर उसके बाद मैंने दोबारा से 2008 में ये सब्जियां अपनी छत पे उगाना शुरू कर दिया और उसके बाद कंटिन्यू मतलब शुरू शुरू में तो घर वालों ने भी थोड़ा सा टोका टाकी कि कैसे ही लगा रहता है पागलों की तरह, कुछ हासिल नहीं होगा। लेकिन जब उनको सब्जियों का टेस्ट ज़ुबान पे चखने को मिला, चस्का लगा उनको, तो फिर उनके बाद वो सब घर वाले भी मेरी मदद करने लगे। अब कोई ये नहीं कहता कि भाई, बल्कि अब तो घर में कोई गेस्ट वेस्ट आता है तो सब सबसे पहले छत दिखा के लेके आते हैं कि भाई चलो आपको हमारा खेत दिखाते हैं पहले।
और सर ऑर्गेनिक खेती की बात करें तो आप लगभग किस प्रकार से जो आपकी सब्जियों में।
ब्रेकिंग न्यूज रास बसेरा आपके लिए लेकर आए हैं खास मौका, वो भी हरियाणा सरकार की अफोर्डेबल हाउसिंग योजना के साथ, जिसके तहत आपको मिलेगी छह लाख रुपए तक की सुविधाओं के रूप में सब्सिडी, जैसे कि free parking, EDC, IDC free, club charges free और मेंटेनेंस फ्री, और कोई हिडन चार्जेस भी नहीं।
तो आज ही बिना देर किए अपने सपनों का घर बुक करें।